प्रणाम सातियों मैं सुकांतो देवनात्ति पुरा से हूँ तो आप तो देख सकते हैं मेरे सामने एक बकरी हीट में आ चुकी है वो बकरी कान रात को हीट में आया तो आज दूपेर में हम लेके आया बीडर की पास और ये मेरा बकरी नहीं है दूसरे का बकरी है तो उन्हें को मेरे साथ कांटेक किया तो हमने पूझा कि वो कौन से टाइम पर हीट में मतलब आने लागा तो जिस तरह से बाई ने बोला तो हमने बुताया कि आर दस घंटे की बाद बकरी लेके आओ और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्रेब करें लाइक करें शेयर करें तो मैं चलता हूं मुद्दे की बाद पर देखिए बकरी पालनन में आपको जानकर रखना है बकरी को ह घंकरी हेट में आते हैं तो है लेकिन कितने दिर बाद में आपको बकरी साठिक जो टायम होता है पर फेट टैम जो होता है भुद आख़ा जिस हृूं से बरागंटे की बाद को उस्क्राइंगे तो वह बकरी के मातलब पार्फिट टैम पहॉं मतलब क्रॉस होगा तो बहु पास लेके आते हैं तो यह आपको समझ में होना चाहिए बक्री जो हीट आ गया तो उसका कम से कम आज से 10 गंटे के बाद उदेखा मतलब बीडर की पास लेका जाना चाहिए और आपको पता होगा एक बक्री फालन में आपको सबसे अच्छा बीडर होने से आपको फारम जो हो अच्छा होता है वह आपको बीडर के उपकी आपका जो फारम हो या एक दू बक्री हो। जो हो उसे दो नीडर बहर होता है आपको आपको पूंसा बीडर हो सबसे का अचे नहां तं़ देखा है और देखा है और मेरा फुल नंबर फिल्टी पर है और चनल के नाया है दो चनल के सक्रेक रहे हैं बक्री कोई भी हो छोटा हो या बरा हो लेकिन आपके फारां पर जो ब्रीडर होगा और जो बहुत बाई लोग एक दो बक्री पहलन करते हैं बाईतल मेरे यही शाला देऊंगा जो ब्रीडर आपको दिखाना चाहिए बहुत बड़ा होना चाहिए एग्रिसिव होना चाहिए थाकि आपको बाच्चा जो आएगा सामने में बहुत अप्सुरत होगा और देखने में बहुत को अप्सुरत होगा यह को बहुत बड़ा दे बबस्टों का दो कि अढ़ा है